मीट दगिंप में आपका स्वागत है यह टुटोरियल उत्तरी जर्मनी के ब्रेमेन में रॉल्फ स्टाइनोट द्वारा निर्मित है इस टुटोरियल में मैं ड्रॉइंग टूल्स की विस्तार पूर्वक व्याख्या करूंगा पहला ड्रॉइंग टूल पैंसिल है और यह बहुत मजबूत किनारों के साथ कार्य करती है यहां मैंने एक सीधी रेखा कीची है और यदि मैं इमेज पर जूम करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि प्रत्यक पिक्सल कारा या सफेध है जब मैं ड्रॉइंग के लिए पेंट प्रश का चैन करता हूँ तो मुझे एक लाइन प्राप्त होती है जिसके सॉफ्ट किनारे होते हैं और जब मैं वापस जूम पर स्विच करता हूँ तो आप पैंसिल से खीचे जाने पर द्रिश्य जैगिर से यूख एक हार्ड लाइन देख सकने हैं और जब मैं पेंट ब्रॉइंट से खीचता हूँ तो मुझे एक सॉफ्ट लाइन प्राप्त होती है यहाँ वापस पैंसिल पर आएं आप देखते हैं कि पैंसिल के किनारे बहुत शार्फ है और पैंट ब्रॉइंट के किनारे चिकने हैं किंत्व आप यहाँ जैगिर नहीं देख सकते हैं इसे आँख की ट्रिक कहा जाता है जब मैं इसे बड़ा करता हूँ तो आप यहाँ इसे Anti-Aliased देखते हैं यह Pencil एवं Paint Brush के बीच मुख्य अंतर है अन्याथा वे लगबग समान है और उनके विकल्प भी लगबग समान है अब Paint Brush के साथ शुरू करते हैं टूल बॉक्स में Paint Brush टूल पर क्लिक करें और आपको उसके लिए विकल्प राप्त होते हैं यह मोड बिल्कुल लेयर मोड के समान है चुकि आप यहाँ Multiply या Overlay और अन्या को देख सकते हैं यहाँ Opacity Slider दिया गया है और इसका उप्योग करके आप द्रिश्यता और Line के रंग को नियंत रिट कर सकते हैं मैं मानो 25% पर Slider करता हूँ और अब जब मैं खीचता हूँ तो मुझे काले के बज़ाए हलके ग्रे रंग की Line प्राप्त होती है और जब मैं इस Line को एक नई Line से Cross करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि रंग गहरा होता जाता है किन्तु यह केवल तब होता है यदि मैं इसके उपर एक नई Line खीचता हूँ मैं इस भाग में जूम करता हूँ और एक अपेक्साकृत बड़ी ब्रस का चयन करता हूँ और अब जब मैं Line खीचता हूँ तो यह ग्रे रंग की होती है और मैं दूसरी Line खीचता हूँ और इन दो Line का कटान गहरे ग्रे रंग का होता है और जब मैं यहां तीसरी Line खीचता हूँ और कटान अधिक गहरे ग्रे रंग का होता जाता है किन्तु जब मैं उसी Line पर वापर्स पेंट करता हूँ तो इसका रंग गहरा नहीं होता है अतर यह केवल stroke to stroke कार्य करता है और आप आसानी से एक शेत्र को ग्रे रंग से paint कर सकते हैं और आपको इसे भरते समय ध्यान से देखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ आप incremental नामक एक विकल्प देख सकते हैं जब आप incremental का chain करते हैं तो आपको अधिक मजबूत प्रभाव प्राप्त होता है ब्रशिस के विकल्पों पर जाते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कि इस ब्रश की spacing 20% पर सेट की गई है ब्रशिस साधारन तया एक stamp होती है जो एक ही pattern को बार बार stamp करता है और जब मैं यहाँ जूम करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ब्रश के आकार के 20% के बाद वहाँ इस ब्रश का अगला impression होता है यहाँ प्रत्यक ब्रश स्वयम को ढख लेती है जब आप incremental विकल्प को deselect करते हैं तो आप ब्रश की प्रत्यक stamping देख सकते हैं किन्तु वहाँ कोई भी painting नहीं है और मुझे एक दूसरी line शुरू करनी है और जब मैं incremental का चयन करता हूँ, मैं परत दर परत paint कर सकता हूँ 100% पर वापस जाएं मैंने opacity एवं incremental विकल्पो को cover कर लिया है 100% की opacity पर वापस जाते हैं और मैं पुन सम्पूर्णा काला रंग खीच सकता हूँ incremental केवल तभी सार्थक होता है यदि आपने 100% से कम opacity सेट की हो scale slider यहाँ pen के आकार को नियंत्रित करता है और जब मैं नीचे 1 तक slide करता हूँ आपको एक छोटे आकार का brush प्राप्त होता है जब मैं brush को मानो 0.05 पर scale करता हूँ मैं एक बहुत पतली line खीच सकता हूँ और मैं slider को मानो 2 पर सेट करता हूँ और मुझे एक चोड़ी line प्राप्त हो जाती है scale साधारन तया brush के व्यास को नियंत्रित करता है और आप इसे keyboard के बड़े कोश्ठकों से भी नियंत्रित कर सकते हैं खुले बड़े कोश्ठक की मदद से मैं brush के आकार को कम कर सकता हूँ और बंद बड़े कोश्ठक से मैं इसके आकार को बढ़ा सकता हूँ आप देख सकते हैं कि brush लगबग अध्रिश्य है अतर मैं बिना वह स्थान चोड़े जिसे मैं paint कर रहा हूँ brush के आकार को समा योजित कर सकता हूँ यदि गिम के लोगों में से कोई कुछ करना चाता है तो मैं slider को वापस 1 पर ले जाने के लिए एक बटन चाहूँगा अतर स्केल विकल्प को कवर किया गया है और मैं अगले टिटारियल में brush को विस्तार से कवर करूँगा यहाँ pressure sensitivity नामक एक विकल्प है और मैं इसे image को edit करते समय प्रयोग कर सकता हूँ अतर opacity पर एक नज़र डालते हैं अब जब मैं बिना अधिक दबाव के इसे खीचता हूँ तो आपको एक line प्राप्त होती है जो रंग में grey होती है और जब मैं दबाव बढ़ाता हूँ तो मुझे गेरे रंग की line प्राप्त होती है और जब मैं दबाव कम करता हूँ तो मुझे हलके रंग की line प्राप्त होती है यह विकल्प लाब प्रद है यदि आप एक मास्क को paint कर रहे हों यह काफी लाब प्रद होता है अगरा विकल्प hardness है जब मैं बिना अधिक दबाव के खीचता हूँ तो एक soft border प्राप्त होता है और जब मैं दबाव बढ़ाता हूँ तो paint brush एक pen की तरह कार्य करता है जब मैं pencil tool का train करता हूँ और खीचता हूँ तो मुझे hard border प्राप्त होता है और यह एक hard border बना सकता है यदि वास्तों में tablet पर दबाव डाला जाता है मैं pressure sensitivity के साथ brush के आकार को बदल सकता हूँ इसके अलावा मैं pressure sensitivity के साथ रंग भी बदल सकता हूँ अतर मैं background रंग से दूसरा रंग चुन सकता हूँ यह यहाँ कैसे किया जाता है अतर इस लाल रंग का चैन करते हैं और foreground रंग के लिए इस अच्छे हरे रंग का चैन करते हैं और जब मैं कम दबाव के साथ चैनीत रंग के साथ paint करना शुरू करता हूँ तो मुझे हरा रंग प्राप्त होता है और जब मैं दाब बढ़ाता हूँ तो मुझे लाल रंग प्राप्त होता है और यदि release करता हूँ तो मुझे पुना हरा रंग या हरा पदार्थ प्राप्त होता है और रंग हरे और लाज रंग के बीच में बदलता है अंतिम विकल्प ग्रेडियन्ट से रंगों का प्रयोग करना है ग्रेडियन्ट का चेयन करने के लिए फाइल, डायलॉग और ग्रेडियन्ट पर जाएं यहां ग्रेडियन्ट है और अब मैं सिर्फ इस विंडो को खोलता हूँ और इसे यहां खीचता हूँ और अब यहां मुझे एक ग्रेडियन्ट प्राप्त होता है ग्रेडियन्ट में मेरे पास बहुत से पैटन है इसका चैन करते हैं और अब मैं यहां वापस आता हूँ अब जब मैं पेंट कर रहा हूँ, पेंट इस पैटन के माध्यम से ग्रेडियन्ट पर जाता है ग्रेडियन्ट के साथ लिखना या कारिय करना जैसे कारिय करने के लिए यह काफी मज़ेदार है यह ट्यूब से बना हुआ प्रतीत होता है यह gradient के विकल्प थे यह विकल्प उन सभी tools के लिए समान होते हैं जो उप्योग करते हैं brushes यानि pencil, paint brush, eraser और airbrush जिनके कुछ अतीरिक्ट विकल्प होते हैं इंक में कोई brush नहीं होता किन्तु इसमें बहुत से अन्य विकल्प होते हैं clone tool, healing tool, perspective clone tool और समान tools जैसे blur, sharpen या dodge और burn जैसे tools में भी ब्रशों का विकल्प होता है अब pencil एवं paint brush पर वापस आते हैं इसे पुनस साफ करते हैं या कुछ tricks हैं जिने आप यहाँ प्रयोग कर सकते हैं पहली trick एक line खीचने के बारे में है जब मैं एक सीधी line खीचने की कोशिच करता हूँ तो यह थोड़ा कठिन होता है लेकिन जब मैं पहले क्लिक करके एक बिंदू सेट करता हूँ और shift की दबाता हूँ तो मुझे एक सीधी रेखा प्राप्त होती है या मुझे एक सीधी रेखा प्राप्त हो जाती है अगली ट्रिक सिर्फ एक बिंदू सेट करना और shift और control दबाना है और अब मेरी line का चक्रण 15 डिग्री पर लॉक हो जाता है और इसलिए मैं आसानी से निर्दारिक कोणों के साथ सीधी रेखाएं कीच सकता हूँ यहां यह कितना अच्छा masterpiece है यहां कुछ और भी है जो आप shift की के साथ कर सकते हैं उसके लिए gradient tool का चैन करें चुने हुए gradient के साथ एक line खीचे और आपको बहुत से रंग प्राप्थ होते हैं मैं एक छोटे brush का चैन करता हूँ और gradient tool को deselect करता हूँ और अपने मानक रंगों का चैन करता हूँ अब जब मैं control की दबाता हूँ मैं उस line से एक रंग चुन सकता हूँ जो मैंने कीची है और आप देख सकते हैं foreground रंग नीले रंग की tone में बदल गया है अतर मैं image के बार कहीं से एक रंग ले सकता हूँ जो काफी अच्छा हो और यदि आप एक चित्रों में कुछ paint करना चाते हैं और इसमें वही रंग है जो आप भरना चाते हैं इस पर सिर्फ कंट्रोल दबा कर क्लिक करें और आपको आपके palette में वह विशिष्ट रंग प्राप्थ हो जाता है यह एक अच्छी ट्रिक है साधर अंतया eraser tool pen या brush के समान टूल है क्योंकि यह उनके बिल्कुल विप्रीथ है eraser भी paint करता है किन्तु यह background रंग प्रदान करता है आप यहां यह देख सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको pressure sensitivity या opacity को deselect करना चाहिए जब मैं सीब foreground रंग और background रंग को काले और सफेद रंग में स्विच करता हूँ और सफेद रंग को foreground रंग में स्विच करता हूँ और pen का चयन करें, मुझे eraser के समान प्रभाव प्राप्थ हो सकता है रंग बदलने के बाद, इरेजिंग के फर्ल स्वरूप काला रंग प्राप्त होता है आप X की दबाकर, Foreground एवं Background रंग को बदल सकते हैं मैंने विश्थार पूर्वक, Pencil, Paint Brush और Eraser पर भी चर्चा की है अधिक जानकारी के लिए MeetTheGimp.org पर जाएं और यदि आप कोई टिपणी करना चाहते हैं क्रिपिया-Info at the rate MeetTheGimp.org पर लिखें अलविदा, यह टुटारियल प्रफाकरद्वारा अनुवादित है, मैं यह शूराब आपसे विदा लेता हूँ धन्यवाद